नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि गेहूं में बोरान की मात्रा का हमको प्रयोग करना चाहिए या नहीं प्रयोग करना चाहिए। यदि हमें प्रयोग करना है तो कब प्रयोग करें और कितनी मात्रा में प्रयोग करें, तो इसी की जानकारी हम पूरी किसान भाइयों इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। तो क्योंकि बोरान की यदि कमी रह जाती है तब भी हमारी फसल को नुकसान पहुंचता है और यदि हम अधिक प्रयोग कर देते हैं तब भी हमारी फसल को नुकसान हो जाता है। वीडियो को शुरू से अंत तक देखना जिससे आपको पूरी और सही जानकारी मिल सके। तो किसान भाइयों, गेहूं की फसल में यदि हम बोरान की बात करें तो गेहूं की फसल में सामान्य रूप से इसके लक्षण हमको नहीं दिखाई पड़ते हैं, लेकिन कुछ लक्षण आपको दिखाई पड़ सकते हैं, जैसे पौधे का छोटा रह जाना, पौधे की पत्तियां हल्की पीली हो जाना और पौधे की पत्तियां थोड़ा मोटी हो जाना, आसानी से पौधे की पत्तियों को पकड़ने पर टूट जाना, ये सब लक्षण हमको दिखाई पड़ सकते हैं। और इसका प्रयोग यदि हमको करना है तो आमतौर पर 60 से 70 दिन पर यानी बाली निकलने के पहले हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि बाली निकलने के बाद यदि हम इसका प्रयोग करते हैं तो हमको कोई लाभ नहीं होता है। तो या तो हम बुआई के समय इसकी मात्रा का प्रयोग कर दें या तो बाली निकलने के पहले हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब इसका प्रयोग हम किस प्रकार से कर सकते हैं तो ये भी आपको बता दें। यदि आप छिड़काव करना चाहते हैं तो छिड़काव के लिए आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास के साथ मिला करके भी आप छिड़काव कर सकते हैं, अलग से भी छिड़काव कर सकते हैं और बुआई के भी समय आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि आप बुआई के समय प्रयोग करते हैं तो आपको दो से तीन किलोग्राम जो है बोरिक एसिड लेना है। यदि आप बोरेक्स ले रहे हैं तो चार किलोग्राम एक एकड़ के लिए आपको मात्रा लेनी होगी। यदि आप छिड़काव करना चाहते हैं तो छिड़काव के लिए आप 50 से 60 ग्राम एक एकड़ के लिए मात्रा का चुनाव कर सकते हैं, क्योंकि इसकी अधिकता होने पर भी नुकसान होता है, तो इसलिए आपको इससे अधिक मात्रा नहीं लेनी है। एक टंकी की बात करें तो 15 लीटर में आपको 4 से 5 ग्राम मात्रा ही केवल मिलानी है। बोरान का प्रयोग कर सकते हैं और एनपीके के साथ या जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास के साथ आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यदि आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपकी फसल जो है अच्छी होगी, अच्छी पैदावार मिल सकती है। तो उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।